जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key eight six में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। जैसा कि आप सभी को पता है कि B P S C T R E two का फॉर्म एप्लीकेशन भरने का लास्ट डेट जो है ना वो पच्चीस नवंबर है। ये डेट एक्सटेंड नहीं होगा। और आपको बता दें कि जो है रजिस्ट्रेशन करने वाला भी डेट एक्सटेंड अब नहीं होगा, सत्रह नवंबर को ये खत्म हो चुका है। तो अब जिन लोगों का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ है और जो लोग फॉर्म भरेंगे वही लोग परीक्षा में शामिल हो पाएंगे। अब लेकिन फॉर्म भरने वाले सेक्शन में भी आकर बहुत सारे छात्र कंफ्यूज हो रहे थे, तो जिनके लिए हमने कल एक वीडियो भी बनाया था। देखिए, जो भी छात्र कक्षा नौ से दस के लिए यहाँ पे आवेदन कर रहे हैं, वो जैसे कि उनका अगर परसेंटेज ऑफ you जी यानी कि जो उनका ग्रेजुएशन में परसेंटेज पैंतालीस परसेंट है या अड़तालीस परसेंट है या उनचास परसेंट है, है ना, ऐसे में जो भी छात्र यहाँ पे फॉर्म भर रहे हैं उनका यहाँ पर परसेंटेज डालने पर सबमिट नहीं ले रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्लाउज लगा हुआ है कि फिफ्टी परसेंट कम से कम होना चाहिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है इस चीज को लेकर कि यहाँ पर विषय और विषय समूह में कम से कम पचास परसेंट अंक सहित होना चाहिए ये चीज, है ना, या उसके समतुल्य होना चाहिए, अथवा स्नातक या स्नातकोत्तर का डिग्री होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे आप लोग का एन सी टी का जो गाइडलाइन कहता है वो यही कहता है कि आपका अगर पी जी यू जी में है ना, अंडर ग्रेजुएट में पचास परसेंट नहीं है और अगर आपने पी जी किया है वहां पे आपका पचास परसेंट है तो आप यहाँ पे एलिजिबल होते हैं आवेदन करने को लेकर। यही कहता है ना हमारा गाइडलाइन। तो, तो आप लोग बिल्कुल इसी चीज को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पे देखिएगा सेलेक्ट कीजिएगा तो ये सारे ऑप्शन आएंगे आपको, है ना, ये भी आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा, तीनों आएगा। अगर तीनों में से कोई भी एक सेलेक्ट कर लेते हो ना तो आप एलिजिबल हो जाते हो, क्योंकि वहां पे आपका डॉक्यूमेंट तो चेक होना ही है कि ये छात्र का क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने यहाँ पे सपोज ये आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, जिसका भी छात्र का है यहाँ पे। उसके बाद अपना ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट और स्ट्रीम, यहाँ भी छात्र कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर सब्जेक्ट क्या टोटल सब्जेक्ट लिख देना है, नहीं, जिस पेपर में आपका ऑनर्स है, ग्रेजुएट है, वही लिखिएगा, ठीक है। अगर आप बी बीटेक हैं तो अपना स्ट्रीम लिखिएगा यहाँ पे, ठीक है। एक छात्र का परेशानी आ रहा था सिक्स टू एट की क्लास का फॉर्म भरने को लेकर, वो भी मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। फिर ईयर ऑफ पासिंग यहाँ पे क्या है तो वो भी बता देना आपको, इंस्टीट्यूट का नाम और बोर्ड का नाम और आपने कितना मार्क्स ऑब्टेन किया है और कितने फुल मार्क का आपका टोटल एग्जाम हुआ था। ऑनर पेपर है तो ऑनर पेपर कहीं जोड़ के दीजिएगा, ठीक है। टोटल कैलकुलेट करके परसेंटेज क्या आया हुआ था वो लिखिएगा। अगर परसेंटेज आपका जो है बिलो फिफ्टी परसेंट है तो वो नहीं लेगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, या तो जीरो पॉइंट जीरो परसेंट डाल देना है या तो इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं आप लोग, क्योंकि ये चीजें जो है ना वैसी छोड़ने पे ही आपका फॉर्म जो है यहाँ पे सबमिट ले रहा है। लेकिन उसके बाद आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में जो है चीजें डालनी है। पोस्ट ग्रेजुएशन में अपना डालना है सब्जेक्ट, जो भी सब्जेक्ट आपका है, पासिंग ईयर, इंस्टीट्यूट का नाम, बोर्ड का नाम, कितना मार्क्स आया है और कितने नंबर का एग्जाम था और उसमें आपका जो है परसेंटेज क्या है। तो ये तभी जो है आप लोग का यहाँ पे सबमिट लेगा और यही सारी चीजें वहां पे जांच होगी, चेक होंगी। तो इस चीज को लेकर जो है आप लोग यहाँ से फॉर्म भर दीजिएगा। बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि भैया स्नातक बीएड जो है हमारा, इसमें क्या सब्जेक्ट लिखेंगे, तो ये होता है बैचलर ऑफ एजुकेशन, बीएड कहते हैं ना बैचलर, तो आप या तो एजुकेशन लिख के छोड़ दीजिए या बैचलर ऑफ एजुकेशन लिख दीजिए। कब पास किए हैं, कब कौन से इंस्टीट्यूट से और बोर्ड क्या था आपका, कितना मार्क्स लेकर आए थे, फुल मार्क कितना था, परसेंटेज कितना था, ये डाल के यहाँ पे अपना अपना सबका जो है पी डी एफ अपलोड जरूर कर दीजिएगा सौ के बी के अंदर उस सब्जेक्ट को लेकर। तो ये चीजें आप लोगों को क्लियर होंगी I think, मुझे लगता है। इसमें कोई भी डाउट मत रखिएगा कि परसेंटेज जिनका कम है तो फिर अगर यहाँ पे ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन किए हैं तो उनको कोई समस्या नहीं होगी, वहीं पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दिखाना होगा, वही जांच होगी।
लेकिन क्लास सिक्स टू एट की जब हम बात करते हैं तो वहां पे वेलफेयर डिपार्टमेंट में जो है ना अभी भी अपडेट नहीं किया गया है कि एक वर्षीय चाहिए डिप्लोमा या दो वर्षीय सॉरी एक वर्षीय बीएड चाहिए या दो वर्षीय बीएड चाहिए। तो उन लोगों को मैं कहना चाहूंगा कि आप लोग अपना जो है ना वहां पे सेलेक्ट करके डाल दीजिए और दो वर्षीय वाला ही आप अपलोड कर दीजिएगा, है ना, दो वर्षीय वाला ही अपना बीएड है वही अपलोड कर दीजिएगा, क्योंकि एन सी टी का गाइडलाइन यही कहता है कि समय समय पर जो है मान्यदंड है उसकी जो है हम लोग निर्धारित रखते हैं। तो मान लीजिए कि पहले एक साल का बीएड होता था, अब दो साल का हो रहा है, तो ये चलेगा वहां पर, ठीक है। अब वहां पर जांच होगी तो वो आपको तर्क करना होगा कि सर ऐसे है कि हम लोगों ने दो साल वाला बीएड किया, एलिजिबल होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो फिर तो वहां पे आपको अलाउड नहीं करेगा, ये जान लीजिएगा। क्योंकि यहाँ पे दो वर्षीय का तो दिया नहीं है और चूंकि यहाँ पे जो लोग भर दिए हैं फार्म वेलफेयर से भी वो ऐसा कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक समस्या और आ रही है कि जो बीई बीटेक किए हैं, है ना, वो करेंगे क्या वहां पे, क्योंकि जब सिक्स टू एट का वो सिलेक्शन कर रहे हैं वहां पे फॉर्म भरते समय, तो उनका पूछ रहा है कि बीए है या बीएससी है, है ना, या फिर उसके समतुल्य है, तो आप वहां पे अपना डाल सकते हैं। बीटेक वाले भी छात्र हैं तो वहां पे क्लिक कर दीजिएगा, तो बीटेक वाला एज ए ग्रेजुएशन आपको ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। बीएड होना चाहिए और साथ में आपका जो है क्वालिफिकेशन जो भी मांगा गया है सीटेट पेपर टू का वो क्लियर होना चाहिए, तो आप एलिजिबल हो जाएंगे, वहां से फॉर्म भर के आगे प्रोसीड कर सकते हैं। अब आते हैं खबरों पे दोस्तों, क्योंकि खबर आ रही है कि सत्रह हजार और वैकेंसी आ रही है। ये बहाली जो है उर्दू और फारसी और अरबी वाले छात्रों के लिए है। क्या यहां पर आपका भी वही सेम क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया रहेगा? बिल्कुल रहेगा। तो सर ये मैट्रिक पास क्यों लिखा है, इसके बारे में जानकारी हम आपको देंगे एक न्यूज अपडेट के माध्यम से। मैट्रिक पास वाले भी छात्र बन सकेंगे अब शिक्षक यहाँ पे, जो कि यहाँ पे, लेकिन उसके साथ साथ जो योग्यता होनी चाहिए पात्रता परीक्षा की है ना, तो वो आपके पास होनी चाहिए एलिजिबिलिटी। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, बिहार में टीईटी होगा क्या सर? बिल्कुल, इसके बारे में अब संज्ञान लिया जा रहा है, खबरों में चीजें आने लगी है। बिहार टीईटी होने वाला है और बिहार एसटीईटी भी होने वाला है, इसके बारे में जानकारी देंगे। ग्यारह हजार तीन सौ चौंतीस पद आने वाले हैं प्रधानाध्यापकों के, इसके बारे में तो ऑलरेडी जानकारी दे चुका हूं, लेकिन खबरों में आज फिर है, इसकी जानकारी एक बार फिर से देंगे। तो ये तो सारी चीजें होंगी, लेकिन BPSC TRE टू की बात करें तो प्रतियोगिता कैसा रहेगा सर, कितने सीट पे कितने लोगों का फाइट होगा, इसकी जानकारी भी हम देंगे इस वीडियो के माध्यम से, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे दोस्तों नई वैकेंसी का। अब यहाँ पे उर्दू और फारसी शिक्षकों की भर्ती होने जा रही है। सत्रह हजार पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया की तैयारी चल रही है। ये नए पद होंगे जिसका सृजन सैद्धांतिक सहमति मिल चुकी है, अब इसको जो है कैबिनेट से सिर्फ पास करना है। आपको बता दें कि सत्रह हजार दो सौ चौसठ पद, जहां पे उर्दू फारसी है ना, उर्दू फारसी और अरबी, यहाँ पे उर्दू फारसी और अरबी विषयों में शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इसमें बताया जा रहा है कि दोस्तों ज्यादातर नियुक्त शिक्षक जो होंगे प्रारंभिक विद्यालयों में होंगे, यानी कि आपका जो है सिलेक्शन कहाँ होगा तो पीआरटी में होगा, यानी प्राइमरी टीचर के रूप में होगा इन लोगों का, जो लोग यहाँ पे उर्दू फारसी और अरबी से आवेदन करेगा। आपको बता दें कि फिलहाल जो है पांच हजार एक सौ इक्यावन खाली पद पर बिहार लोक सेवा आयोग की नियुक्ति होगी। अभी फिलहाल पीआरटी के तहत यहाँ पे वैकेंसी तो ली जा रही है, है ना, लेकिन इसके अतिरिक्त सरकारी विद्यालयों में बारह हजार एक सौ तेरह, यानी कि बारह हजार एक सौ तेरह ये हो गया और पांच हजार एक सौ इक्यावन ये हो गया, लगभग यहाँ पे सत्रह हजार से ऊपर की बहाली की प्रक्रिया संभव होगी, जिस पर कि सैद्धांतिक सहमति बन चुकी है और इस पर विधिवत सहमति के बाद राज्य मंत्रिमंडल से मंजूरी भी ली जाएगी। यानी कि यहाँ पे जो है आप लोगों का क्या लिया जाएगा तो मंजूरी, यानी कि कैबिनेट की मंजूरी मिलेगी।
अब शिक्षा विभाग जो है मिली जानकारी के मुताबिक बता रहे हैं कि यहाँ पे सृजित पदों पर सरकार से स्वीकृति के बाद उर्दू, फारसी और अरबी विषय के अभ्यर्थियों के लिए विशेष शिक्षक भी यहाँ पर आएंगे, विशेष शिक्षक पात्रता परीक्षा भी होगी। अब यहाँ पे ये टी ई टी की बात हो रही है, देखिए, ठीक है, ये जो है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होती है जो कि बिहार की होती है और ये बिहार टी ई टी कराने की चर्चा की गई है। यही नहीं, बिहार में एस टी ई टी का अनाउंसमेंट तो पहले ही कर दिया गया है, है ना, जो कि आनंद किशोर सर जो है यहाँ पे पहले ही इसका अनाउंसमेंट कर चुके हैं कि हम दो साल में दो बार एस टी ई टी लेंगे और ये जो है एस टी ई टी जो है आपका एक जनवरी और एक दिसंबर में होने की, जून जुलाई में होने की संभावना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा टी ई टी और यहाँ पे माध्यमिक शिक्षक पात्रता यानी कि एस टी ई टी कराई जाएगी। यह परीक्षा विद्यालय परीक्षा समिति यानी कि बी एस ई बी से कराई जाएगी। इस पर सरकार के स्तर पर गंभीरता से विचार किया जा रहा है। बहरहाल शिक्षा विभाग जो है उर्दू शिक्षकों की नियुक्ति के लिए टी ई टी है ना और एस टी ई टी आयोजित करने की संबंधी नियमावली को साथ में पूरा करके कार्य योजना के निर्देश अफसरों को दिया गया है। तो ये एक अपडेट है दोस्तों, जहां पर बिहार टी ई टी और जो कि उर्दू और फारसी और यहाँ पर जो है अरबी, इन तीनों विषयों के लिए कराया जाएगा और एस टी ई टी जो होगा बाकी अन्य विषयों के लिए भी कराया जाएगा। इसमें भी उर्दू वाले सेक्शन खाली रहेंगे। तो आपको बता दें कि देखिए जो भी प्राइमरी टीचर बनेंगे उनके लिए ट्वेल्थ पास होना जरूरी होता है, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया है कि लेकिन जो यहाँ पे फारसी होता है, उर्दू होता है, ये टेंथ क्लास में भी छात्र लोगों को पढ़ाया जाता है, तो वैसे छात्र वैसे शिक्षकों की नियुक्ति भी कराई जाएगी। यहाँ पे कक्षा एक से पाँच तक के लिए प्रारंभिक विद्यालयों में उर्दू विषय के लिए चार हज़ार नौ सौ बत्तीस सीट खाली है, जबकि नौ से दस तक के लिए यहाँ पे उर्दू विषय के बारह सौ उन्नीस सीट खाली है। इन पदों पर बिहार लोक सेवा आयोग के अगले चरण में यानी कि B P S C T R E three में शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया की जाएगी दोस्तों। इसकी सहमति आपकी बन चुकी है। तो ये एक डिटेल है और यहाँ से देखिएगा। अब अगली वैकेंसी की बात करें दोस्तों यहाँ पे तो प्रधानाध्यापकों की भी यहाँ पर ग्यारह हजार तीन सौ चौंतीस पदों पर नियुक्ति की जो है कैडर फार्मूला लागू हो चुका है और कमेटी जो है इसकी तैयारी कर चुकी है। यहाँ पे आपको बता दें कि ग्यारह हजार तीन सौ चौंतीस पदों पर बी पी एस सी प्रधानाध्यापक की नियुक्ति कैडर फार्मूला को अपनाने का प्रस्ताव तैयार किया है। इसके लिए विभाग के स्तर पर नियमावली में भी तैयारी की जा रही है, यानी कि नए नियमावली आ सकती है दोस्तों। इसके लिए शिक्षा विभाग का प्रस्ताव यही है और यह प्रयास है कि प्रधानाध्यापक के खाली पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया नए शैक्षणिक सत्र पहले से पूरी कर ली जाए। इसके लिए विभाग ने यहाँ पर बी पी एस सी को एक अधियाचना भी भेज दी है। साथ ही साथ आपको बता दें कि इसकी मदद से जो है प्रश्न पत्रों को सेट किया जाएगा नए नियमावली के अनुसार और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके अनुसार। उच्च स्तरीय बैठक भी हुई है। प्रश्नों का सेट तैयार कराने के लिए बी पी एस सी की मदद लेने का फैसला किया गया है। यहाँ बता दें आपको कि प्रधानाध्यापकों की कुल ग्यारह हजार तीन सौ चौंतीस रिक्तियों में छह हजार पद पुराने हैं, क्योंकि इस विभाग में छह हजार चार सौ इक्कीस पदों की वैकेंसी निकाली थी, जहाँ पे चार सौ इक्कीस लोगों का सिलेक्शन भी हुआ था। बाकी छह हजार पद खाली हैं तो उनको जोड़ा जाएगा। इसके अलावा पांच हजार तीन सौ चौंतीस उच्च माध्यमिक में यानी कि प्लस टू स्कूलों में प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति का प्रस्ताव मंत्रिमंडल जो है तैयार कर चुका है और भेज चुका है। तो अभी इसका कैबिनेट से मंजूरी मिलना भी बाकी है, इसका भी कैबिनेट से मंजूरी मिलना बाकी है। तो ये नए पद आ रहे हैं दोस्तों सत्रह हजार और अगर देखें यहाँ पे तो ग्यारह हजार लगभग जो है यहाँ पर जो है अट्ठाईस हजार की वैकेंसी का प्रस्ताव कैबिनेट ने भेज दिया है और कैबिनेट की मंजूरी कैबिनेट को भेज दिया जा चुका है और कैबिनेट को ने यहाँ पे मंजूरी देने की बात कही भी है। तो ये एक नई बहाली का अपडेट है जो कि हम आप तक साझा कर रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। अब इसमें उर्दू फारसी शिक्षकों के अलावा अन्य विषयों से जो भी खाली रिक्त पद होंगे उन विषयों की उनको भी जोड़ा जाएगा।
तो जो भी अपडेट आएगा ऑफिशियल हम आप तक साझा करते रहेंगे इसके बारे में भी। आइए दोस्तों अब यहाँ पे आपके थोड़े से कंपटीशन के ऊपर भी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि देखिए मैंने आपको जो बताया चीजें ये बता दिया है कि पच्चीस तारीख तक जो है लास्ट है आपका फॉर्म भरने का डेट, इसको भर लीजिएगा। पंजीयन और शुल्क एवं आवेदन की प्रक्रिया पूर्ण करने वाले अभ्यर्थी ही परीक्षा में शामिल होंगे। लेकिन जो शामिल होंगे, अगर मान लीजिए जैसा कि बताया जा रहा है, तो उनके लिए हर एक सीट पर पांच लड़के दावेदार होंगे, यानी कि एक सीट पर पांच लड़कों का क्या होगा, फाइट होगा। अब बताइए ये कंपटीशन आसान है या कठिन है? बिल्कुल आसान है, क्योंकि अगर बिहार की परीक्षाओं की आप बात करते हैं तो कोई भी परीक्षा में अगर आप एक सीट की बात करते हैं वहां पे दो सौ या तीन सौ के आसपास लड़कों का जो होता है ना कंपटीशन होता है। तो उसके अनुसार देखिएगा तो यहाँ पे तो कंपटीशन आपका बहुत ही लो है। तो तैयारी आपको जो है अपने अपने स्तर से शुरू कर देनी है कि हमको एक सीट को कैसी भी तरह चाहिए, भले ही आपके उस विषय में पांच ही सीट है या बीस ही सीट है या अट्ठाईस ही सीट है, ये नहीं देखना है आपको। आपको एक सीट के ऊपर अपना विचार रख के चलना है, फोकस रखना है कि हम किस तरह से हंड्रेड परसेंट अपना दे कि हमको ये ये चीजें मिल जाए, हमारी हमारी सीट हमको मिल जाए। तो फिलहाल ये तो बात हो गई यहाँ पे। अब यहाँ पे ये सारी बातें जो लिखी गई हैं इसके बारे में हमने आपको जिक्र भी किया है, है ना। तो यहाँ पे यही बातें लिखी गई है कि जो दूसरा फेज चल रहा है मध्य और माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में बहाली की प्रक्रिया जो निकाली गई है, यहाँ पे पंजीयन हो चुका है, शुल्क जमा का जो है प्रोसेस भी हो चुका है। तीनों श्रेणियों के विद्यालयों के लिए बारह है ना एक लाख बारह हजार सीटों के लिए पांच लाख उनासी हजार चौसठ अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन किया है। इसमें से पांच लाख बहत्तर हजार छह सौ छत्तीस ने शुल्क जमा कर दिया है। अब बता दें आपको कि यही लोग जो है एग्जाम दे सकेंगे जो कि यहाँ पे पैसा जमा कर चुके हैं, अपना फॉर्म भर चुके हैं। अब यहाँ पे जो है माध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में एक सीट के लिए पांच अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन किए हैं, तो रजिस्ट्रेशन भी किए हैं तो यानी कंपटीशन आपका बिल्कुल वही रहेगा, है ना। जब रजिस्ट्रेशन किए हैं तो कंपटीशन भी वही रहेगा। सचिव रवि भूषण जो है यहाँ पे रवि भूषण बताए हैं कि अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन और शुल्क जमा की प्रक्रिया पूरी की है, वहीं पे पच्चीस नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं जो है ना, उनका रजिस्ट्रेशन स्वतः रद्द हो जाएगा, जो कि अपना रजिस्ट्रेशन फाइनल नहीं सबमिट करेंगे। तो ये एक जानकारी है दोस्तों यहाँ पे, है ना, इसके बारे में हमने आपको बता भी दिया है शुरू में। और इसके अलावा जो भी आपके डाउट है आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, उसके ऊपर हम लोग वीडियो लेकर जरूर आएंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।